Praise the Lord everyone, सभी को जय मसीह की। मैं Amit Ghatge प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में मैं आप सभी लोगों का फिर एक बार स्वागत करता हूं और मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग प्रभु यीशु मसीह की कृपा और उसके अनुग्रह से अच्छे और सुरक्षित होंगे। आज का हमारा विषय है वो यह है, संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक हमारा यीशु मसीह। तो आइए निकालेंगे मेरे साथ भजन संहिता उसका 46 और उसका पहला वचन। परमेश्वर हमारा शरण स्थान और बल है, संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक। हालेलुया। तो वचनों में जाने से पहले हम परमेश्वर की आराधना करेंगे। कोई भी छोड़े मुझे येशु कभी न छोड़ेगा, कोई भी छोड़े मुझे येशु कभी न छोड़ेगा, कभी न छोड़ेगा, कभी न छोड़ेगा, कभी भी नहीं छोड़ेगा, येशु कभी भी नहीं छोड़ेगा। दुख और तकलीफ जब आएगा, दुख और तकलीफ जब आएगा, विनती करूंगा मैं रक्षा करेगा वो, विनती करूंगा मैं रक्षा करेगा वो, कोई भी छोड़े मुझे येशु कभी न छोड़ेगा, कोई भी छोड़े मुझे येशु कभी न छोड़ेगा। आज ये परमेश्वर का जीवित वचन आपके पास आया है और आपसे कहता है कि वो ही आपका बल है, वो ही आपका शरण स्थान है। हालेलुया। संकट में अति सहज से मिलने वाला वो ही सहायक है, वो ही मददगार है आपके लिए। इसलिए व्याकुल ना होना, इसलिए भयभीत ना होना और परमेश्वर के इस वचन को आज आप थामे रहना। हालेलुया। अगर आज आप इस जगत की ओर नजर लगाएंगे तो आपको कुछ बातें आपको पता चलेंगी। आज पूरा जग जो है, आज पूरे लोग जो है पैसे के पीछे या अपनी ड्रीम्स के पीछे, अपने सपनों के पीछे भागते हुए आपको नजर आएंगे और किसी को किसी के लिए वक्त ही नहीं है, कोई किसी को समय देता ही नहीं है। आज अगर किसी को मिलना है तो क्या करना पड़ता है? पहले अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, फिर उसके बाद आप उनसे मिल सकते हैं। और दुख की बात तो यह है, कमजोर लोगों के पास तो कोई देखना भी नहीं चाहता, क्योंकि आज रेस किसकी है?
निर्बलों की नहीं है, कमजोरों की नहीं है, लेकिन आज दौड़, लेकिन आज रेस जो है बलवानों की है। तो कमजोर लोग, हमारे जैसे कमजोर लोग कहाँ जाएंगे? हमारे जैसे लोग, मैं आपको बताता हूं हमारे जैसे लोग कहाँ जाएंगे। हमारे जैसे लोग जो परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं वो परमेश्वर के पास ही अपनी दौड़ लगाएंगे, क्योंकि भले ही हम जग की नज़र में कमज़ोर है, लेकिन परमेश्वर हमें कमज़ोर बिल्कुल भी नहीं समझता। वो तो कहता ही है कि संकट में मैं अति सहज से मिलने वाला सहायक हूं मेरे बेटे, तू मेरे पास आके तो देख, तू मुझे पुकार के तो देख, तेरे संकटों को मैं आनंद में बदलूंगा, तेरे दुखों को मैं आनंद में बदलूंगा, तेरी बीमारी को मैं चंगाई में बदलूंगा। ऐसा परमेश्वर आज आपसे कहते हैं। और जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा, इस जग में किसी के पास किसी के लिए वक्त ही नहीं है, लेकिन हम विश्वासी लोग, हम बहुत ही सौभाग्यशाली लोग हैं। चाहे जग और जगत के लोगों की हम पर नजर हो या ना हो, लेकिन यीशु मसीह की नजर हमेशा हम पर बनी रहती है। हालेलुया। और जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा, कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को इतना जल्दी अपना समय नहीं देता। आप डॉक्टरों को ही ले लीजिए, आप वकील लोगों को ले लीजिए, आप बड़े-बड़े बिजनेसमैन उनको ले लीजिए, इनमें से कोई भी इतनी जल्दी बिना अपॉइंटमेंट के किसी से मुलाकात ही नहीं करता। लेकिन हमारे यीशु मसीह ऐसा कभी नहीं करते, क्योंकि वो हमारे दुखों को, हमारे हालातों को बखूबी जानते हैं। हम किस मुसीबत में हैं, हम कौन सी परिस्थिति में हैं, वो जानते हैं। इसलिए वो कहते हैं, हे मेरे बेटे, हे मेरी बेटी, तू तेरे संकटों में मुझे पुकार, मैं अति सहज से मिलने वाला तेरा मददगार हूं। यीशु मसीह कहते हैं, मेरे पास आने के लिए तुझे कोई भी अपॉइंटमेंट लेने की जरूरत नहीं है, तू ऐसे ही मेरे पास आ सकता है। और बाइबल कहती है, भजन संहिता उसका अध्याय 50 और वचन 15, संकट के दिन मुझे पुकार, मैं ही तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। हालेलुया। परमेश्वर कहते हैं, मैं ही तुझे छुड़ाने की ताकत आज भी रखता हूं, क्योंकि मैं कल, आज और युगानुयुग एक सा परमेश्वर हूं। क्या मेरे लिए कोई काम कठिन है? क्या मेरे लिए कोई काम असंभव है?
बस तू मेरे बेटे और मेरी बेटी एक ही काम कर, तू सच्चाई से, खरे मन से तू मुझे आवाज लगा और मैं ही तुझे छुड़ाऊंगा। तेरे संकट के समय में मैं ही दौड़ा चलाऊंगा तेरे पास और मैं ही तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। ये परमेश्वर का सामर्थ्य वचन आज आपकी तरफ आ रहा है। आज आप उत्साहित होइए, आज अपने विश्वास को बढ़ाइए और इस परमेश्वर के जीवित वचन को अपने हृदय में स्वीकार कीजिए। और बाइबल हमें एक कोढ़ी के बारे में बताती है। मरकुस उसका पहला अध्याय और वचन 40। एक कोढ़ी येशू के पास आया और येशू से विनती करके उसके सामने घुटने टेक कर कहने लगा, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। अगर दूसरी भाषा में अगर कहा जाए तो वो कोढ़ी यही कहना चाह रहा था, केवल आप ही हो प्रभु, केवल आप ही है प्रभु जो मुझे इस बीमारी से छुटकारा दिला सकते हैं। केवल आप ही है प्रभु जो मुझे इस बीमारी से पूरी तरह चंगा कर सकते हैं। हालेलुया। यही विश्वास और यही भरोसे की बात मैं कर रहा हूं। हालेलुया। और बाइबल कहती है रोमियो उसका अध्याय 10 और वचन 11, जो कोई येशू मसीह पर विश्वास रखता है वो अपने जीवन में कभी भी लज्जित नहीं होता। हालेलुया। आपके संकटों में, आपके तकलीफों में, आपके बुरे हालातों में इस कोढ़ी की तरह आप येशू मसीह से कहे कि हे येशू, इस संकट से तू ही मुझे बाहर निकालने की क्षमता रखता है। हालेलुया। और जैसे येशू मसीह ने अपना हाथ बढ़ाकर उस कोढ़ी को छुआ और तुरंत वो चंगा हो गया, वैसे ही येशू मसीह आपके भी समस्याओं से, आपके संकटों से आपको बाहर निकाल सकते हैं। लेकिन बस आपको इस कोढ़ी की तरह येशू मसीह पर विश्वास करना होगा। हालेलुया। उस कोढ़ी की तरह सच्चाई से आपको येशू मसीह को पुकारना होगा, येशू मसीह पर विश्वास रखना होगा। हालेलुया। तो आपका दुख परमेश्वर आनंद में जरूर बदलेगा। हालेलुया। इस जग और जगत के लोगों के पीछे, जगत की चीजों के पीछे भागकर हमें कुछ भी नहीं मिल सकता। हमें येशू मसीह के पास अपनी दौड़ लगानी ही होगी, जो हमारा सच्चा मित्र है। वो संकट में अति सहज से मिलने वाला सहायक है। हालेलुया। तो क्यों ना अपने संकट में, अपने तकलीफ में हम हमारी नजर लोगों पर से हटाकर हम हमारी नजर येशू मसीह पर लगाएं। तो आइए प्रार्थना करेंगे। हे हमारे स्वर्गीय पिता, प्रभु येशू मसीह के नाम से हम तेरे चरणों के पास आते हैं प्रभु। आज तूने फिर एक बार तेरे वचनों के द्वारा हमसे बात की है प्रभु। मैं जानता हूं परमेश्वर, आज बहुत सारे लोग दुख में, तकलीफों में अपना जीवन बिता रहे हैं, लेकिन आज का ये वचन हम सबके लिए तूने भेजा है प्रभु, कि संकट में अति सहज से मिलने वाला तू सहायक है। तू कहता है तेरे संकटों में तू मुझे पुकार और मैं ही तुझे छुड़ाऊंगा, मैं ही तुझे बचाऊंगा और फिर तू मेरी महिमा करने पाएगा। आज ये लोग तेरी तरफ देख रहे हैं प्रभु, तुझे पुकार रहे हैं प्रभु। आज उनकी प्रार्थनाओं का उत्तर तू दे मेरे परमेश्वर। उनके दुख का रूपांतर तू आनंद में कर परमेश्वर। उनके बीमारी को चंगाई में बदल परमेश्वर। उनको हर एक मुसीबत से तू बाहर निकाल परमेश्वर, ताकि ये लोग तेरी महिमा करने पाए। इनके जीवन में बहुत सारी बड़ी बड़ी गवाहियां तू कर परमेश्वर, ताकि ये लोग जाने कि हमारा जिंदा खुदा यीशु मसीह सचमुच कल, आज और युगानुयुग एक सा परमेश्वर है, वो कभी बदलता नहीं है। यह अनुभव उनके जीवन में आने दे परमेश्वर। हमारी प्रार्थनाओं को तूने सुना, इसलिए धन्यवाद देता हूँ। ये वचन उनके जीवन में सौ गुना फल लाने पाए परमेश्वर, और ये लोग उनके जीवन में उनकी आंखें तेरी ओर लगाए, ऐसा होने दे परमेश्वर। आगे का सारा समय पवित्र आत्मा तेरे हाथों में देकर ये प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सभी को जय मसीह की। गॉड ब्लेस यू ऑल. प्रभु यीशु मसीह के साथ बने रहे, प्रभु यीशु मसीह के साथ जुड़े रहे। God bless you all.